हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों से संबंधित जानकारी, रोगों से संबंधित जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल संबंधित हर एक टॉपिक की जानकारी अपने इस चैनल पे लाते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे इस चैनल पे नए हो तो कृपया इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी चीज के बारे में जो लगभग बहुत कम प्रचलित है या उसे बहुत कम लोग ही इंडिया के अंदर इस्तेमाल करते हैं। जी हाँ, आज हम बात करेंगे ग्रीन टी के बारे में। ग्रीन टी एक ऐसा पेय पदार्थ है, एक ऐसा बेवरेजेस है जो कि बहुत ही ज़्यादा कम पॉपुलर है, लेकिन इसके फायदे हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होते हैं। जी हाँ, ग्रीन टी अक्सर बहुत से कम घरों में या बहुत से कम लोग उसमें रुचि रखते हैं, जबकि इसके जो तत्व होते हैं, इसके जो कंटेंट होते हैं, हमारे ओवरऑल बॉडी के लिए, हर एक ऑर्गन के लिए कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा लाभकारी सिद्ध होते हैं। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि ग्रीन टी पीने के क्या-क्या फायदे होते हैं, इसको पीने से हमारे बॉडी में क्या-क्या चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, साथ ही साथ इसको पीने का सही तरीका क्या है, और हम निवेदन भी करेंगे कि जो नेचुरल कंटेंट होता है, जो आपके शरीर के लिए लाभकारी होता है, उसको आप लोग जरूर इस्तेमाल करें, क्योंकि जंक फूड खाने से, बाहर का खाने से अच्छा है कि कुछ हेल्दी खाएं और अपने स्वस्थ शरीर के साथ-साथ एक स्वस्थ समाज का भी निर्माण करें। ये भी हमारी अपील रहती है। तो आज हम जान लेते हैं, पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी मिस न होने पाए। जी हाँ, ग्रीन टी पीने से आपके बॉडी में क्या-क्या बड़े चेंजेस या क्या-क्या चीजें आपको देखने को मिलेंगी। या तो आप लेमन टी की बात कर लें या ग्रीन टी की बात कर लें, बहुत बड़े काम की चीज है। सबसे पहली बात, अगर आप इसको रेगुलर पी रहे हो, चाहे वो लेमन टी हो, ग्रीन टी हो, तो मेनली आपके बॉडी में जो डिप्रेशन का लेवल होता है, जो एंजाइटी का लेवल होता है, जो स्ट्रेस का लेवल होता है, वो कम होने लगता है। वो क्या होता है, थोड़ा-थोड़ा डाउन होता है अगर आप बराबर लेमन टी या ग्रीन टी पी रहे हो। वैसे वाली जो चाय होती है, दूध वाली चाय, चाय पत्ती डालते हो, उससे क्या होता है, एक नशा हो जाता है। अगर उसको आप नहीं लोगे तो आपका सर दर्द वर्द कर, करने लगेगा। तो इससे अच्छा आप इसकी आदत बनाओ, इसको पियो तो ज़्यादा सही रहेगा। साथ ही साथ अगर कोई हार्ट वाले पेशेंट है या कोई आपके ऐसे मरीज हैं जिसमें स्ट्रोक का रिस्क रहता है, उस स्ट्रोक के रिस्क को भी कम करने के लिए आपका ग्रीन टी जाना जाएगा। साथ ही साथ आपके नर्वस सिस्टम को भी रिलैक्स करने का काम नर्वस सिस्टम को बूस्टअप करता है। नर्वस सिस्टम के बेनिफिशियल इफेक्ट के लिए ये ग्रीन टी जाना जाएगा। साथ ही साथ अगर हम बात कर लें कि अगर जो हाई बीपी वाले पेशेंट हैं जिनमें ब्लड प्रेशर बढ़ा रहता है, हाइपरटेंशन की समस्या रहती है, उसके रिस्क को भी कम करने के लिए आपका ग्रीन टी, लेमन टी जाना जाता है। फिर अगर हम बात कर लें ग्रीन टी के जो डायबिटीज़ वाले पेशेंट है ना, उसको भी कंट्रोल करने के लिए, ब्लड शुगर लेवल मेंटेन करने के लिए कहीं ना कहीं लेमन टी या ग्रीन टी आपके शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी सिद्ध होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो ग्रीन टी जो छोटी सी चीज़ है, आप बना के घर में आसानी से पी सकते हो। जैसे जितनी देर में आप नॉर्मल चाय बनाते हो उतनी देर में लेमन टी या ग्रीन टी आप बना सकते हो। तो इसे पीजिए, इसकी आदत लगाइए, मेहमानों को भी पिलाइए, चार लोग को और इसकी आदत लगवाइए, क्योंकि ये आदत अच्छी है। अगर अच्छी आदत है तो उसे क्यों न बढ़ाया जाए, अगर जो बुरी आदत है तो उसको ख़त्म किया जाए और हम आप मिल करके ही एक स्वस्थ समाज का निर्माण कर सकते हैं, स्वस्थ शरीर का निर्माण कर सकते हैं। अगर हम बात कर लें कि लेमन टी या ग्रीन टी को पीने का सही समय या पीने का सही तरीका क्या होना चाहिए, तो सबसे पहली बात, खाना खाने के एक घंटे पहले कोशिश कीजिए तो पहले ही पीजिए। खाना खाते वक्त, खाना खाने के तुरंत बाद नहीं पीजिए, एक घंटे पहले पियेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। साथ ही साथ एक दिन में कोशिश कीजिए दो से तीन कप से ज़्यादा न पीजिए, क्योंकि कोई भी चीज़ हो अगर बहुत ज़्यादा आप पियोगे तो उसके दुष्प्रभाव भी देखने को मिल सकते हैं। तो कोशिश कीजिए दो से तीन कप से ज़्यादा एक दिन में ग्रीन टी का आप सेवन न करें। साथ ही साथ ग्रीन टी में हमेशा नींबू का अमाउंट या शहद वगैरह या तुलसी हुआ, अदरक हुआ, ये सब के सब नेचुरल अच्छे कंटेंट हैं, उसको भी यहाँ पे जरूर ऐड करें, जरूर डालें, उसके साथ ही इसे कंज्यूम करें। साथ ही साथ रात को सोने से पहले आप ग्रीन टी पीते हो तो सुबह आपके बॉडी में एनर्जी रहती है, सुबह रीजन वाइज फील करते हो और आपके बॉडी में बहुत ही बेहतरीन असर देखने को मिल जाएंगे। तो देख सकते हो ये जो ग्रीन टी है ना, वो मेनली मार्केट में मिल सकता है, मार्केट में आसानी से उपलब्ध हो सकता है, मार्केट में आप जाके ले सकते हो, घर पे बनाइए, खुद पीजिए, औरों को पिलाइए, ताकि सभी लोग हेल्दी बॉडी को यहाँ पे लीन करें, अचीव करें और स्वस्थ समाज का निर्माण हो। तो इसी तरीके से और भी हेल्थ टॉपिक से रिलेटेड जानकारी आपको हमारे इस चैनल पे मिल जाएगी। प्लेलिस्ट को भी विजिट कीजिएगा, चैनल को विजिट कीजिए। मिलते हैं ऐसे किसी अमेजिंग information के साथ, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much, all the very best.